आप अकेले बोल तो सकते हैं परंतु बातचीत नहीं कर सकते। आप अकेले आनंदित तो हो सकते हैं परंतु उत्सव नहीं मना सकते। आप अकेले मुस्कुरा तो सकते हैं परंतु हर्षोल्लास नहीं मना सकते। हम सब एक दूसरे के बिना कुछ नहीं है, यही रिश्तों की खूबसूरती है। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। और मकर राशि में 23 मई 2021 से वक्री हो रहे shani dev के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड आपकी राशि पर आधारित है और सिर्फ वक्री शनि के प्रभाव पर ही निर्धारित है। शनि सूर्य और छाया का पुत्र है, जिसे न्याय का देवता भी कहा जाता है। शनि ग्रह के फल अन्य सभी ग्रहों की अपेक्षा अधिक समय तक प्रभावशाली रहते हैं और इसका कारण है शनि का मंद गति से विचरण करना। शनि को मृत्यु लोक का न्यायाधीश भी कहा गया है और फिर भगवान शिव द्वारा शनि को कर्म के अनुसार सजा देने का अधिकार भी तो प्राप्त है। शनि के प्रभाव से मृत्यु, अकाल मृत्यु, रोग, बहुत सारे कष्ट, व्यावसायिक हानि, अपमान, धोखा, द्वेष, ईर्ष्या को माना जाता है। पर क्या वास्तविकता भी यही है? क्या यही सत्य है? क्या अंतिम सत्य है? जन्म कुंडली में शनि का शुभ ग्रह से संबंध हो या अंतर्दशा शुभ चल रही हो तो साढ़े साती और ढैया का अशुभ प्रभाव कम हो जाता है। लेकिन इसके ठीक विपरीत यदि shani dev जन्म के समय अशुभ ग्रह युति से युक्त हो, अर्थात आपकी जन्म कुंडली में शनि कोई पापी ग्रहों के साथ में स्थित हो या युति कर रहे हो या पापी ग्रह उनको देख रहे हो, दृष्टिपात कर रहे हो, तो ऐसी स्थिति में साढ़े साती या ढैया महा अशुभ फल देती है और इसके कारण ज्यादा धन हानि, झगड़े, विघ्न, आपकी इनकम में कमी या इनकम का बंद हो जाना, अवनति, व्यर्थ कलह, चिंता, रोग आदि परेशान कर सकते हैं। 23 मई 2021 से नवग्रह मंडल के सर्वोच्च न्यायाधीश shani dev की चाल बदलने वाली है। वे उल्टी चाल अर्थात मकर राशि में वक्री होने वाले हैं और 141 दिन तक अर्थात 11 अक्टूबर 2021 तक वक्री रहने वाले हैं। वक्री ग्रहों के संबंध में ज्योतिष प्रकाश तत्व में कहा गया है कि क्रूर ग्रह वक्री होने पर अति क्रूर फल देते हैं तथा सौम्य ग्रह वक्री होने पर अति शुभ फल देते हैं। जातक तत्व और सारावली ग्रंथों के अनुसार यदि शुभ ग्रह वक्री होने पर पद, धन, वैभव प्रदान करते हैं, किंतु पापी ग्रह वक्री होने पर धन, यश, प्रतिष्ठा की हानि करते हैं, अर्थात प्रतिकूल फल मिलने की संभावनाएं ज्यादा रहती है।
शनि के वक्री होने के संदर्भ में ज्योतिष के ग्रंथों में एक और बात कही गई है कि शनि वक्रे च दुर्भिक्ष रुंड मुंडा च मेदिनी और शनि वक्रे जने पीड़ा। इसका अर्थ है शनि के वक्री होने के समय में दुर्भिक्ष यानी अकाल फैलता है और प्रजा जन रोग और पीड़ा से ग्रसित होती है, परेशान होती है, अर्थात जनता में रोग या पीड़ा फैल सकती है। प्राय वक्री शनि के कार्यकाल को बहुत अशुभ परिणामदायक या परिणाम देने वाला बताया जाता है, जबकि पाया गया है कि वक्री होने पर शनि के प्रभावों का शुभत्व और अधिक बढ़ जाता है। इस अवधि में व्यक्ति को वही फल प्राप्त होता है जिसका वह अधिकारी होता है। तो आइए देखते हैं कि आपकी राशि को Shani dev वक्र गति से क्या प्रभाव देने वाले हैं। राशि से अष्टम भाव में शनि होने से, शनि आने से ढैया आरंभ हो जाती है, तो आपको ढैया चल रही है। मिथुन राशि का स्वामी ग्रह बुध होता है और शनि और बुध में मित्रता है। ज्योतिष के एक सिद्धांत के अनुसार लग्न, पंचम और भाग्य भाव अर्थात फर्स्ट हाउस, फिफ्थ हाउस और नाइन्थ हाउस का स्वामी चंद्रमा या शनि हो तो ढैया या साढ़े साती का प्रभाव ज्यादा नहीं मिलता, अतः शनि की ढैया का प्रभाव या अशुभता आपको ज्यादा नहीं मिलेगी। लेकिन अब शनि के वक्री होने पर आपको कष्ट का, संघर्ष का सामना करना ही पड़ेगा। मकर राशि में स्थित वक्री शनि तीसरी दृष्टि से कर्म भाव को, टेंथ हाउस को, सातवीं दृष्टि से धन भाव को, सेकंड हाउस को और दसवीं दृष्टि से पंचम भाव, शिक्षा और संतान भाव को देखेंगे। आपकी राशि से अष्टम भाव में स्थित वक्री शनि स्वास्थ्य को लेकर के कष्ट, अध्यात्म में विशेष रुचि और जो भी गूढ़ विषय हैं, अनुसंधान है, उसमें उपलब्धि या उपलब्धि में संघर्ष, संचित धन में कमी और जो कार्य व्यवसाय आप कर रहे हैं उसमें परेशानी, शिक्षा या संतान पक्ष से आपको कुछ राहत मिल सकती है। अचानक होने वाली घटनाएँ घट सकती है। मकर राशि में वक्री शनि होने से शारीरिक और स्वास्थ्य की दृष्टि से सुखों में कमी आएगी। धन और संपत्ति या फाइनेंशियली परिवार के सुख में भी कमी आपको देखने को मिलेगी और इन्वेस्टमेंट्स में लाभ हो सकता है। रुपए पैसे की कमी देखनी पड़ सकती है, कामकाज में बाधाएँ आ सकती है, अपमानित होने का भय लगा रहेगा और जीवन साथी को भी बहुत कष्ट की संभावनाएँ रहेगी। आइए अब बात करें शनि की दृष्टियों की। शनि की दो विशेष दृष्टि है, एक है तीसरे भाव पर और एक है दसवें भाव पर, और अपने से सातवें भाव को तो हर ग्रह देखता ही है। ऐसे में अष्टम भाव में स्थित मकर राशि में वक्री शनि, शनि की तृतीय दृष्टि आता कर्म भाव पर रहेगी और कर्म भाव के अधिपति बृहस्पति है तथा शनि और बृहस्पति में मित्रता है। लेकिन भाग्य शनि होने के कारण वक्री शनि का यह गोचर आपको पिता के सुख में कमी देगा।
आप सरकारी क्षेत्र में हैं, सरकारी क्षेत्र में जॉब कर रहे हैं अर्थात गवर्नमेंट सर्वेंट है, तो सरकार की ओर से भय लगा रहेगा, कोई इंक्वायरी चल रही होगी। व्यवसाय के क्षेत्र में उन्नति, सहयोग और लाभ में आपको कमी मिलेगी और साथ ही मेहनत भी ज़्यादा करनी पड़ेगी, तभी आपका काम चलेगा। अब बात करते हैं शनि की सातवीं दृष्टि। तो सेकंड हाउस पर, द्वितीय भाव पर वक्री शनि की सप्तम दृष्टि जो कि कर्क राशि पर है और जो कर्क राशि का स्वामी ग्रह चंद्रमा है, तो वक्री शनि और चंद्रमा परस्पर शत्रु माने जाते हैं, अतः शनि और चंद्रमा शत्रु माने जाते हैं। अतः इस स्थिति के कारण धन और संपत्ति और पारिवारिक सुख बहुत ही कम मात्रा में मिलेगा। जो गलत लोग हैं या समाज के विरोधी लोग हैं, उन लोगों के कारण, संगति के कारण, फ्रेंडशिप के कारण आपको परेशानियां उठानी पड़ सकती है। फाइनेंशियली लॉस या दुर्घटनाएं आपको परेशान करती रहेगी और किसी परिजन का शोक भी आपको कष्ट दे सकता है, आपको डिप्रेसिव थॉट दे सकता है, नेगेटिव बना सकता है। बहुत से लोगों के जो कि इलीगल काम करते हो सकते हैं, उनको जेल जाने के अवसर भी आ सकते हैं। ऐसी स्थिति में जितनी जल्दी हो उस नेगेटिव कामों से, इलीगल कामों से या जो भी खराब काम है उससे पीछा छुड़ाइए और शनि के उपाय कीजिए। स्थायी संपत्ति भी विवाद में फंसने की प्रबल संभावनाएं हैं। तो ऐसी स्थिति में जो मैं आपको संभावनाएं बता रहा हूं, यह सब कुछ आपके ऊपर हो जाएगी ऐसा नहीं है, लेकिन ऐसा होने वाला है, ऐसा हो सकता है, इसलिए सावधानी रखनी है। अब बात करें शनि की दसवीं दृष्टि की, तो आपकी राशि से पंचम भाव पर अष्टमेश शनि की वक्री शनि की दसम दृष्टि तुला राशि पर होगी और तुला राशि का स्वामी ग्रह शुक्र, शनि और शुक्र परस्पर मित्र होते हैं, इसलिए शिक्षा और संतान सुख में आपको सफलता मिलना संदिग्ध है, डाउटफुल है। वक्री शनि आपकी बुद्धि को भ्रष्ट करेंगे। बुद्धि का सही प्रयोग करके अपने स्तर को ऊंचा उठाने का आपको बार बार प्रयास करना पड़ेगा। जितना ज़्यादा प्रयास करेंगे उतना ज़्यादा आपको कुछ न कुछ लाभ तो मिलेगा। और जो भी आपका कैरियर है, कार्य व्यवसाय है, उसमें संतान का सहयोग मिल सकता है। दैनिक आमदनी में कुछ राहत मिल सकती है, कुछ वृद्धि हो सकती है। ज्ञान में, हुनर में, काबिलियत में वृद्धि तो होगी, लेकिन मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। जुए, स्पेकुलेशन, सट्टा या फिर जो गलत लोग हैं उनकी फ्रेंडशिप के कारण कई प्रकार की परेशानी आपको झेलनी पड़ सकती है। कोर्ट कचहरी के चक्कर या पुलिस इंक्वायरी का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में जितनी जल्दी बचेंगे, जितनी जल्दी दूर हो जाएंगे, उतनी आपकी सेफ्टी होगी। आइए अब बात करें उपायों की। तो आप मिथुन राशि वालों को शनि और चंद्रमा दोनों के उपाय करने की आवश्यकता है। तो ऐसी स्थिति में चंद्रमा के उपाय क्या होंगे? तो आप दूध, चांदी, सफ़ेद वस्त्र, सफ़ेद कपड़ा, चावल, पानी, मोती, सीप, शंख, इन सभी का दान या इसमें से जो भी आपकी पॉकेट अलाउ करती है, इनमें से जो भी सामान आपको अवेलेबल हो जाए उसको सोमवार को सूर्योदय से एक घंटे के भीतर आपको दान करना है, ताकि शनि के उस फलों में, ताकि नेगेटिव फलों में कमी आए।
अब बात करते हैं शनि के उपायों की। तो आप मिथुन राशि वाले लोगों को काली उड़द की दाल, साबुत दाल, साबुत नहीं है तो कोई बात नहीं, जो मिलती है दाल बाजार में, और तिल का तेल, लोहा, काला कपड़ा, नीलम या नीलम का उपरत्न नीली, काले तिल, चमड़े से बनी कोई भी वस्तु, इन सभी को शनिवार को सूर्योदय काल से एक घंटे के भीतर भीतर दान करना है, ताकि शनि के अशुभ फलों में कमी आए और दान करना है जरूरतमंद व्यक्ति को, कोई भी वृद्ध व्यक्ति को, और कोई भी वृद्ध लंगड़ा मिल जाए तो और ज़्यादा बेस्ट है। शुक्रवार की रात सवा किलो देसी चना आपको तीन जगह पे भिगोना है, अतः सवा सवा किलो नहीं लेना है, एक साथ ही सवा किलो है, उसको तीन भाग कर दीजिए और उसको तीन बर्तनों में अलग अलग आपको भिगोना है। शनिवार की सुबह उन्हें तिल के तेल में छौंक करके एक भाग को मनी मन श्रद्धा से shani dev को भोग लगा करके जो पहला भाग है वो घोड़े या भैंसे को खिला देना है। दूसरा भाग आपको कुष्ठ रोगियों को बांट देना है और सवा किलो में से तीसरा भाग अपने से उतार करके अपने ऊपर से घुमा करके ग्यारह बार क्लॉकवाइज कोई भी वीरान स्थल में जहां चार रास्ते जाते हों, जिसको चौराहा कहा जाता है, उसके बीच में रख करके आ जाना है। ये छोटा सा उपाय है और इससे आपको शनि से कुछ न कुछ राहत जरूर मिलने वाली है। शनिवार के दिन अपने हाथ के नाप का, अर्थात हाथ का नाप का मतलब ये होता है कोहनी से लगा करके जहां से आप धागा पकड़ेंगे वहां तक उन्नीस हाथ लंबा जो काला धागा होता है उसको बटना है रस्सी की तरह, माला की तरह, और फिर माला की तरह आपको गले में पहन लेना है। मान्यता ऐसी है कि इस प्रयोग से शनि की अनिष्टता शांत होती है। शनि यंत्र की अंगूठी धारण करें या शनि यंत्र के साथ नीलम या उसका उपरत्न जिसे नीली कहा जाता है वो जड़वा करके लॉकेट के रूप में धारण कर सकते हैं। दशरथ रचित शनि स्तोत्र का पाठ तो सर्वश्रेष्ठ है ही, यदि वो नहीं कर पाते हैं तो नित्य शनि चालीसा का पाठ करें या शनि मंत्रों का आप जाप कर सकते हैं। शनि पिरामिड या नवग्रह पिरामिड जहां आप सोते हैं वहां साइड टेबल पर रखना है। इससे आपको जो आपकी बुद्धि पर, शरीर पर ग्रहों का कुप्रभाव होगा उससे आप बच पाएंगे या आप सुरक्षित हो जाएंगे, क्योंकि पिरामिड जो होता है माइंड, बॉडी और सोल, इन तीन चीज़ों को ट्यून अप करता है। और कोई भी ग्रह जब चेंज होता है उसका दुष्प्रभाव सबसे पहले आपकी बुद्धि पर, फिर आपके शरीर पर पड़ता है। तो ऐसी स्थिति में जब पिरामिड रखेंगे तो आप एक प्रकार से उन दुष्प्रभाव से सुरक्षित हो सकते हैं। शनि के एकाक्षरी बीज मंत्र का आप जाप कर सकते हैं, ओम सम शनैश्चराय नमः। और यहाँ पे शनि के तांत्रिक मंत्र का आप जाप कर सकते हैं, ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनये नमः। जो लोग गायत्री उपासक हैं वो गायत्री मंत्र का, शनि गायत्री मंत्र का जाप भी कर सकते हैं।
ओम भग भवाय विद्महे मृत्यु पुरुषाय धीमहि तन्नो शनि ही प्रचोदयात। शनि दोष निवारण कवच या नवग्रह दोष निवारण कवच बना करके भी धारण कर सकते हैं। और ये कवच रोजाना नहीं बनते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन दिन निर्माण नहीं होते हैं। जब जब विशेष मुहूर्त होता है, जब जब विशेष पर्व होता है, तब ही कवच का निर्माण होता है। और जब भी कवच निर्माण होता है या आप कवच का ऑर्डर जब भी देंगे, आदेश जब भी देंगे, तो उसके साथ में आपका नाम, आपके पिता का नाम, माता का नाम, गोत्र, कास्ट, एड्रेस, ये सारी सूचनाएं जो पूजा पाठ करते हैं, हम संकल्प लेते हैं, वो सारी सूचनाएं मिलने पर आपके लिए बनेगा और आपके लिए ही काम आएगा। शनि दोष निवारण में नित्य शिवलिंग पर जल चढ़ाना और महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना भी बहुत ज़्यादा शुभ रहता है। ऐसी स्थिति में जितना संभव हो आपको शनि शांति के उपाय जरूर करने चाहिए। ये था आप मिथुन राशि के लिए वक्री शनि का राशिफल और शनि से संबंधित, चंद्रमा से संबंधित उपाय भी। ये जो राशिफल है वक्री शनि का राशिफल, ये आपकी जन्म कुंडली में से सिर्फ एक ग्रह चंद्रमा से बेस है, लेकिन आपकी कुंडली में शनि किस राशि के हैं, कौन से ग्रहों के साथ युति कर रहे हैं, कौन से ग्रह उनको प्रभावित कर रहे हैं, दृष्टिपात कर रहे हैं, कौन सी दशा चल रही है और नवांश कुंडली में शनि की पोजीशन क्या है, ये सब कुछ इस राशिफल को प्रभावित करेगा। ऐसी स्थिति में यदि समस्याएं ज़्यादा है, कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना है या कोई दुविधा में है, या कश्मकश में है, जिज्ञासा है, भविष्य में झांकना चाहते हैं, तो फिर आपको अपनी जन्म कुंडली से जानना चाहिए कि ये वक्री शनि 141 दिन तक आपको क्या प्रदान करने वाले हैं। और जो लोग बिजनेसमैन हैं उनके लिए तो जब भी बहुत बड़ी डील हो उससे पहले अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाना ही चाहिए। ऐसी स्थिति में स्क्रीन पर जो नंबर लिखे हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करना है। संपर्क आपको इंडियन टाइम, जिसको आईएसटी बोला जाता है, उस पर करना है। सुबह 9 बजे से लगा करके शाम को 7 बजे तक, उस समय ही आपको ये नंबर उठाने वाले मिल सकते हैं, स्टाफ मिल सकता है। आप रात को फ़ोन करेंगे या फिर आप कभी भी फ़ोन करेंगे, जब आप ये एपिसोड देख रहे होंगे तब हो सकता है कोई नहीं हो। ऐसी स्थिति में आप स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क स्थापित करें, अपॉइंटमेंट फिक्स करें, फिर आप और मैं आपकी जन्म कुंडली पर, आपकी समस्याओं पर, आपकी जिज्ञासाओं पर आपके प्रश्नों का जवाब देंगे या उस पर डिस्कस करेंगे और जो भी उपाय होगा वो मैं आपको बतलाऊंगा। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें, अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, शनिदेव आपकी रक्षा करे, भगवान शिव आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।